वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिए।
नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का studyforcivilservices में। ये क्लास है हमारी मॉडर्न इंडिया की और मॉडर्न इंडिया में जो टॉपिक चल रहा है हमारा वो है महात्मा गांधी और गांधी युग। बेसिकली गांधी जी के जीवन से जुड़ी हुई सभी महत्वपूर्ण घटनाओं को हम एक जगह इकट्ठा होकर पढ़ रहे हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। आज हम टॉपिक यहाँ पे शुरू करेंगे सेवाग्राम से। चलिए, सेवाग्राम आश्रम। सेवाग्राम आश्रम 1936 में गांधी जी द्वारा स्थापित अंतिम महत्वपूर्ण आश्रम है जो सेवाग्राम में स्थित है। महाराष्ट्र के नागपुर में, महाराष्ट्र के नागपुर से 80 किलोमीटर की दूरी पर यह आश्रम बना हुआ है, ध्यान रखना। आगे है इंडियन ओपिनियन, ये क्या चीज़ है देखो। दक्षिण अफ्रीका में उन्होंने इंडियन ओपिनियन नामक अखबार निकाला। यह गुजराती, हिंदी, तमिल और अंग्रेजी में प्रकाशित होता था। गांधी जी ने लुई फिशर से स्वयं कहा था, ये उनका स्टेटमेंट है कि मैं सच्चा समाजवादी हूं, मेरे समाजवाद का अर्थ है सर्वोदय। गांधी जी के समाजवाद में मार्क्सवाद की भी झलक मिलती है। ठीक है, अठारह सौ तिरानवे में गांधी जी 24 वर्ष की उम्र में गुजराती व्यापारी दादा अब्दुल्ला का केस लड़ने के लिए दक्षिण अफ्रीका गए, मैंने आपको बताया वहां पर। ठीक है, ये मैं आपको ऑलरेडी पिछली क्लास में बता चुका हूं और वहां पर करीब करीब 21 से 22 साल तक रहे। अठारह सौ तिरानवे में गए, 1915 में भारत वापस आए, तो करीब करीब 21-22 साल का लंबा समय उन्होंने वहां पर बिताया। आगे बात करते हैं, ये है गांधी के द्वारा किए जाने वाला पहला सत्याग्रह चंपारण। गांधी जी ने भारत के स्वतंत्रता संघर्ष के दौरान वर्ष 1917 में चंपारण से सत्याग्रह प्रारंभ किया। यह गांधी जी के द्वारा किए जाने वाला भारत का पहला सफल, मतलब भारत में पहला सफल सत्याग्रह था जो गांधी जी ने किया। आगे एक बुक है, देखिए जरा, अनटू दिस लास्ट। महात्मा गांधी ने अपने दक्षिण अफ्रीका प्रवास के दौरान जॉन रस्किन की पुस्तक अनटू दिस लास्ट पढ़ी थी। गांधी जी ने अपनी आत्मकथा में लिखा है कि इस पुस्तक ने उनके जीवन को परिवर्तित कर दिया। रस्किन और टॉलस्टॉय की बात करते हैं आगे। धर्म निरपेक्ष लेखकों में गांधीवादी विचारधारा को थोरो, रस्किन और टॉलस्टॉय ने सबसे ज्यादा प्रभावित किया। गांधी जी ने थोरो से सविनय अवज्ञा, ये इंपॉर्टेंट चीज है याद रखना कि सविनय अवज्ञा का विचार गांधी ने किससे अपनाया है, थोरो से। और करबंदी की प्रेरणा का मतलब प्रेरणा को प्राप्त किया। थोरो से सविनय अवज्ञा तथा करबंदी की प्रेरणा प्राप्त करी। रस्किन ने गांधी, रस्किन से गांधी जी ने शारीरिक परिश्रम का आदर करना सीखा तथा टॉलस्टॉय के प्रसिद्ध वाक्य कि ईश्वर का वाक्य, ईश्वर का वास तुम्हारे भीतर है, गांधी जी इससे काफ़ी प्रभावित हुए और उनके अहिंसक आंदोलन का आधार यही बना। तो याद रखना, उन्होंने काफ़ी सारी चीज़ें सीखी हैं। थोरो से उन्होंने जो है सबने अवज्ञा आंदोलन की विचारधारा को लिया है, रस्किन से उन्होंने जो है शारीरिक श्रम का आदर करना सीखा और टॉलस्टॉय का वाक्य जो है कि ईश्वर का वास तुम्हारे खुद के भीतर है, इससे उन्होंने काफ़ी प्रेरणा ली। आगे बढ़ते हैं, चंपारण और अहमदाबाद और खेड़ा आंदोलन देखते हैं। 1917 और 1918 में गांधी जी के तीन संघर्ष, चंपारण आंदोलन, अहमदाबाद और खेड़ा, इन तीनों में उन्होंने हिस्सा लिया। चंपारण और खेड़ा आंदोलन किसानों के आंदोलन थे, जबकि अहमदाबाद का आंदोलन औद्योगिक मजदूरों का आंदोलन था। पंडित राजकुमार शुक्ला कौन है, गांधी से जुड़े हुए देखिए जरा। महात्मा गांधी को चंपारण आने तथा किसानों की समस्या की जांच करने के लिए पंडित राजकुमार शुक्ल ने राजी किया तथा चंपारण समस्या की जांच में गांधी जी के सहयोगियों में आचार्य जे बी कृपलानी के साथ doctor Rajendra Prasad, Mahadev Desai, C F Andrews, doctor Anugrah Narayan Singh, Rajkishore Prasad, H S Pollock इत्यादि शामिल थे। आगे बात करते हैं एन जी रंगा की। एन जी रंगा ने महात्मा गांधी के चंपारण सत्याग्रह का विरोध किया था, ध्यान रखना। एन जी रंगा ने गांधी जी के चंपारण सत्याग्रह का विरोध किया, जबकि रविन्द्रनाथ टैगोर ने चंपारण सत्याग्रह के दौरान ही गांधी जी को महात्मा की उपाधि दी। तो ध्यान रखना है, महात्मा की उपाधि किसने दी गांधी जी को? रविन्द्रनाथ टैगोर ने। कब? चंपारण सत्याग्रह के सफल होने के बाद। इन सबको हम पढ़ेंगे, ये सारे आंदोलन जो है डिटेल में पढ़ेंगे। अभी केवल एक लिस्ट है, इसको हम कंप्लीट कर रहे हैं। आगे देखिए, 6 जुलाई 1944 को क्या हुआ? 6 जुलाई 1944 को सुभाष चंद्र बोस ने आजाद हिंद रेडियो पर बोलते हुए गांधी जी को संबोधित किया। ये बात मैंने आपको लास्ट क्लास में बताई थी। भारत की स्वाधीनता का आखिरी युद्ध शुरू हो चुका है। राष्ट्रपिता भारत की मुक्ति के इस पवित्र युद्ध में हमें आपका आशीर्वाद और शुभकामनाएं प्राप्त हो। महात्मा गांधी को सर्वप्रथम राष्ट्रपिता सुभाष चंद्र बोस ने कहकर पुकारा था। याद रखना, बहुत इंपॉर्टेंट चीज है ये कि महात्मा गांधी को सबसे पहले राष्ट्रपिता किसने कहा, तो आप जवाब देंगे इसका सुभाष चंद्र बोस ने। कहां से बोला ये भी पेपर में पूछ लेता है, तो याद रखना कोहिमा रेडियो से, कोहिमा रेडियो से। तो कोहिमा रेडियो से सबसे पहले महात्मा गांधी को उपाधि मिली राष्ट्रपिता के। तो ये हुआ साथियों आज का हमारा वीडियो। उम्मीद करता हूँ ये लिस्टिंग आपको इम्पोर्टेंट लगी होगी और अब हम देखेंगे और महत्वपूर्ण चीज़ों की और इनकी बातचीत जो है हम करेंगे अगली क्लास में। चलिए, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।